हेलो दोस्तों, पाँच साल के कम उम्र के bachho me gas हो जाना है ये आम बात है? नहीं, पाँच साल के कम उम्र के जो बच्चे रहते हैं उन लोगों को अगर आपने हाई फाइबर के जैसे कि फूड हो गया जिसमें बीन्स हो गया या कोल्ड ड्रिंक जो कि ठंडे रहते हैं उसका सेवन करवाते हो तो बच्चे के स्टमक में गैस बन जाता है, या कभी-कभी उसने जो खाना खाया है वो हजम नहीं हो रहा है, या माँ ने जो खाना खाया है जो पर्टिकुलरली दो साल के कम उम्र के बच्चे रहते हैं उसमें माँ ने जो खाना खाया है वो हजम नहीं हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में बच्चा जो है उसको बहुत ही ज़्यादा स्टमक में दर्द होता है और बच्चा कंटिन्यूसली रोता रहता है। तो ऐसी कंडीशन में कौन सा ड्रॉप एवं सिरप जो है वो रिकमेंडेशन की जाती है। आज हम बात करने वाले हैं ऐसे बढ़िया बेहतरीन ड्रॉप के बारे में। आज हम जानेंगे ये जो ड्रॉप एवं सिरप है ये बच्चे को कब दिया जाता है, यानी कि उसका Dosage क्या रहता है, ये ड्रॉप की साइड इफेक्ट है या नहीं है, और ये जो ड्रॉप है उसके साथ आपके जुड़े हुए सवाल, और ये जो ड्रॉप्स है वो कैसे काम करते हैं। दो साल के कम उम्र के जो बच्चे रहते हैं उन लोगों के लिए ये जो कॉम्पोजिशन है उसमें ड्रॉप फॉर्मेशन अवेलेबल रहता है, और दो साल से ज्यादा उम्र के जो बच्चे रहते हैं उन लोगों के लिए सिरप फॉर्मेशन अवेलेबल रहता है। और ये जो ड्रॉप एवं सिरप है उसका कॉम्पोजिशन क्या है, जिसमें है dill oil, fennel oil and simethicone. ये इसका जेनरिक Brand Name है, लेकिन आपको मार्केट में यानी कि रिटेल मेडिकल स्टोर पे कौन से Brand Name से मिल जाएगा, जिसमें है colicaid drop, Gastica drop, Dilifent drop. आपके एरिया और डॉक्टर के हिसाब से इनमें से कोई भी ड्रॉप एवं सिरप जो है वो आपको मिल जाएगी। अगर बच्चे को बुखार हो जाता है तो कौन सी सिरप जो है वो प्राइमरी तौर पे दी जाती है, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है जिसका Brand Name है आइबुजेसिक प्लस सिरप या कॉम्बीफ्लेम सिरप, जिसकी लिंक मैंने आई बटन में डाल दी है। तो अगर आपने आइबुजेसिक प्लस सिरप के बारे में ये वीडियो नहीं देखा है या उसकी साइड इफेक्ट आपको पता नहीं है तो आप आई बटन पे जाके आइबुजेसिक प्लस सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी पा सकते हो। Gastica Drop जो है उसमें जो कंपोजिशन है dill oil, fennel oil and simethicone, उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो है वो क्या रहती है। ठीक है, dill oil एवं फिनेल ऑयल जो है वो आपकी बॉडी में यानी कि बच्चे की बॉडी में जाके जो उसका जो डाइजेस्टिव प्रॉब्लम की वजह से cramps हो रहा है, दर्द महसूस हो रहा है, उसको खत्म करता है, साथ ही साथ डाइजेस्टिव हेल्थ जो है उसको इंप्रूव करता है। और simethicone जो है वो आपके बच्चे की जो बॉडी रहती है उसमें जो bubbles जम गए होते हैं यानी कि जो गैस बन रहा होता है उसको धीरे धीरे खत्म कर देता है, और इसकी वजह से बच्चे का जो दर्द है वो टोटली खत्म हो जाता है। जैसे कि हमारी बात हो चुकी है कि जो Gastica Drop है वो बच्चों के स्टमक दर्द के लिए इस्तेमाल होता है। तो अगर बच्चे का स्टमक में बहुत ही ज्यादा दर्द होता है, ये छोटे बच्चों में यानी कि दो साल से कम उम्र के बच्चों में कैसे पता लगता है? अगर बच्चा जो है वो दिन में तीन घंटे लगातार रोता रहता है या यही जो कंडीशन है वो एक हफ्ते में तीन बार हर दिन होती रहती है, तो ऐसी कंडीशन में बच्चे के स्टमक में दर्द होता रहता है।
तो अगर आप तुरंत ही फर्स्ट प्राइमरी तौर पे Gastica Drop या colicaid drops जो है उसका सेवन करवाते हो तो बच्चे का स्टमक में बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है और जो दर्द है वो खत्म हो जाता है। अगर आपको ये बात पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ हमारी चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप your pharma friend के दोस्त बनना चाहते हो यानी कि फार्मा दोस्त बनना चाहते हो तो चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो, जिसमें हम जो फार्मा दोस्त बनते हैं उनके साथ लाइव सेशन करते हैं और उनके जो क्वेश्चन रहते हैं उनके बहुत ही ज्यादा जल्दी आंसर भी करते हैं। अगर आपके बच्चे को colicaid drop या Gastica Drop दिया गया है तो उसके स्टमक में क्या साइड इफेक्ट होती है, जैसे कि बच्चे को नौशिया हो जाता है, वॉमिटिंग यानी कि उल्टी भी बच्चे कर देते हैं, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, उसको कब्ज की समस्या हो जाती है, बच्चे को भूख नहीं लगती है, ऐसे अलग अलग side effect person to person यानी कि बच्चे जो रहते हैं उसमें अलग अलग देखी जाती है। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट बहुत ही लंबे समय तक देखी जा रही है तो आप अपने डॉक्टर को इस बारे में कंसल्ट करें। अब हम जानते हैं colicaid drop जो है उसके Dosage के बारे में, यानी कि बच्चे को कौन से तौर पे दिया जाता है और कितने ड्रॉप्स बच्चे को दिए जाते हैं, जिसमें दो तरह के प्रोसेस है, बच्चे की उम्र एवं बच्चे का वजन। अगर बच्चे का जो वजन है वो 10 केजी से कम है तो उसको 0.5 ml दिया जाता है और अगर बच्चे का जो वजन है वो 10 केजी से ज्यादा है तो उसको 1 ml दिया जाता है। अब बच्चे की उम्र के हिसाब से जानते हैं, अगर बच्चे की उम्र जो है वो 0 से 3 महीने की है तो उसको 3 ड्रॉप दिए जाते हैं। अगर बच्चे की उम्र 3 महीने से 6 महीने के भीतर है तो उसको 5 ड्रॉप दिन में 4 बार खाना खाने से 15 मिनट पहले दिए जाते हैं। अगर बच्चे की उम्र 6 महीने से 12 महीने की है तो उसको 10 ड्रॉप दिए जाते हैं और अगर बच्चे की उम्र 1 साल से ज्यादा है तो उसको 20 से 25 ड्रॉप दिन में 4 बार खाना खाने से 15 मिनट पहले दिए जाते हैं। अगर आपके बच्चे को बहुत ही ज्यादा नाक में से पानी बह रहा है तो आपको सेट्रिजिन सिरप दी जाती है, तो उसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है जिसकी लिंक मैंने आई बटन में डाल दी है। तो अगर आपने अभी भी सेट्रिजिन सिरप यानी कि एलिरेट सिरप जो सिप्ला की आती है उसके बारे में पूरी जानकारी हासिल नहीं की है तो आई बटन पे जाके क्लिक कीजिए और एलिरेट सिरप के बारे में संपूर्ण जानकारी पा सकते हो। अगर आपके बच्चे को colicaid drop के जो कंटेंट है यानी कि dill oil, fennel oil या simethicone जो ड्रग है उससे एलर्जी है तो ये जो ड्रॉप या सिरप है उसका सेवन आप ना करें और अपने डॉक्टर को किसी और ऑल्टरनेटिव ड्रॉप एवं सिरप के बारे में कंसल्ट करें। और अगर आपका बच्चा आइबुजेसिक प्लस सिरप या सेट्रिजिन सिरप या कोई ऑगमेंटेड सिरप ऐसी अलग-अलग कोई मेडिसिन का अभी फिलहाल सेवन कर रहा है तो उसके बारे में अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें, उसके बाद ही colicaid drop एवं Gastica जो ड्रॉप है उसका सेवन करें। अब हम जानते हैं Gastica Drop के बारे में आपके कुछ सवाल, जिसमें पहला क्वेश्चन है Gastica Drops के क्या फायदे हैं। Gastica Drops देने की वजह से बच्चे के स्टमक में जो फ्लोटेंस यानी कि गैस बन गया होता है वो खत्म हो जाता है। इसकी वजह से एब्डोमिनल पेन जो है वो बच्चे को दर्द जो स्टमक में हो रहा है वो भी कम हो जाता है। और साथ ही साथ इन्फेंटाइल colic यानी कि आपका जो बच्चा है वो बहुत ही ज्यादा दो या तीन घंटे तक लगातार रोता रहता है, ये जो कंडीशन है उससे उसको आराम मिलता है और बच्चे की नींद भी पूरी हो जाती है। दूसरा क्वेश्चन है, क्या Gastica Drop हर दिन इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए, Gastica Drop जो है वो अगर आपके बच्चे को गैस से राहत मिलती है तो आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर आपके डॉक्टर ने जो प्रिस्क्राइब Dosage दिया है यानी कि एक हफ्ते या दो हफ्ते तक आप इस्तेमाल करते हो तो वो सही है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो तो इस बारे में अपने डॉक्टर को पहले कंसल्ट कीजिए, उसके बाद ही Gastica Drop का इस्तेमाल कीजिए। तो ये थी जानकारी Gastica Drop के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जोर से लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और सारे लोग Gastica Drops के बारे में संपूर्ण जानकारी पा सके। एवं कमेंट करके हमें बताएं कि आप कौन सी प्रोडक्ट एवं डिसीज के बारे में जानना चाहते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दवाइयों का सेवन करने से पहले उसका सही डोज जान ले। धन्यवाद।